लाइगर और टाइगन ये दो ऐसे जानवर है जिनके बारे में सुने तो काफी लगोंगे लेकिन देखने वालों की संख्या इसमें बहुती कम है अगर बात की जाए टाइगन की तो ये नरबाग और मादा शेर के मेल से बनते है वही दूसरी तरफ लाइगर मादा बाग और फ्रफ शेर के संभोग से बंते हैं लेकिन आखर क्या आप ही जानते है इस दोनों में से सबसे ताकत और जानवर आखिर कौन सा है तो आज किस वीडियो में हम टाइगन और लाइगर से जुड़ी कुछ जानकारिया जानने वाले हैं और आखर में हम ये जानेंगे कि इन दो तो ये जानने के लिए कि आखिर टाइगॉन और लाइगर की लडाई में कौन से जानवर सबसे साकतोर है हम इन दोनों से जुड़ी कुछ जानकारियों को जानेंगे तो सबसे पहले हम बात करते हैं लाइगर की तो जब मादाबाग नर्शेर के साथ सम्भोग करती है तब उनके हुने वले बच्चों को लाइगर कहते है और दुनिया का सबसे पहला लाइगर को सन 1799 में देखा गया था और अब लाइगर सिर्फ कैद में ही पाई जाते है लाइगर एक मांसा हरिप्रानी है ऐसा बताया जाता है कि लाइगर पूरे दिन 40 किलो ग्राम तक का खाना खाना पसंद करते है और हर दिन लाइगर का वजन तकरीबन 500 ग्राम बढ़ जाता है और जब वे एक साल के होते है तब उनका वजन तकरीबन 160 किलो ग्राम से भी जादा होता है और कुछ का वजन तो 300 किलो ग्राम से भी अधिक होता है लाइगर अपना जादतर समय पानी में ही बिताते है और इसलिए लाइगर तेरने में भी बहुती जादा अच्छे होते है अभी के जमाने में लाइगर सिर्फ कैद में ही दिखने को मिलते है सभी बिल्ली के प्रजातियों में लाइगर को ही सबसे ताकत वर बिल्ली माना जाता है और मियावी में एक हरकिलेस नाम की लाइगर पाई गई थी जिसका वजन 500 किलो ग्राम से भी अधिक था लाइगर 80 किलो मेटर प्रति घंटी की रफ़तार से भाग सकते है और ये 12 फिट तक की उचाई रखते है साथ ये 700 किलो ग्राम तक को वजनी हो सकते है अगर बात करें इनके जीवन काल की तो ये 20 साल तक का जीवन बिता सकते है और अब हम बात करते हैं टाइगॉन की जब नर बाग और मादा शेर मेटिंग करते है तब उनसे होने वाले बच्चे को टाइगॉन कहते है ठीक उसी तरह जब नर बाग और मादा टाइगॉन मेटिंग करते है तब उनसे होने वाले बच्चे को टाइगॉन कहते है और आखिर में जब नर शेर और मादा टाइगॉन मेटिंग करते है सब उनसे होने वाले बच्चे को लाई टाइगॉन कहते है टाइगॉन को पूरी दुनिया में टाइओन टाइगॉन्स और टाइग लॉयन्स की नाम से भी पहचाना जाता है और टाइगॉन एक मांसा हरी प्राणी है लेकिन अभी के जमाने में टाइगॉन सिर्फ कैद में ही पाई जाते है क्योंकि पूरी दुनिया में टाइगॉन की बहुत कम संख्या पाई जाती है लेकिन कैद में रहकर टाइगॉन काफी बिमारियों से जूशते रहते है जिसमें मुटापा भी शामिल है अगर बात की जाए इनके विशेस्ताओं की तो टाइगान को तैरना काफी पसंद होता है और ऐसा बताया जाता है कि टैगोन लाइगर से भी ज़्यादा गुसेल जानवर होते है लिकन लाइगर और टैगोन से कहीं गुना ज़्यादा बड़े होते है और ऐसा भी बताया गया है कि सबसे पहले टैगॉन और लाइगर इंडिया में पाए वेग्यानिकों के अनुसार टैगॉन का जीवनकाल को बताया नहीं जा सकता क्योंकि ये बहुत कम समय तक ही जीवित रहते हैं अगर बात की जाए इनके वजन की तो ये 400 किलो ग्राम तक का वजनी हो सकते है आखिर में हम इन दोनों से जुड़ी सबसे महत्वपूर जानकारी जानते है कि आखिर टैगॉन और लाइगर की लड़ाई में कौन सा जनवर सबसे ताकत और और शक्ति शानी है तो टैगॉन काफी गुसेल जानवर तो होते है लेकिन फिर भी वो लाइगर का सामना नहीं कर सकते क्योंकि लाइगर कही कुने जादा वजनी होने के साथ साथ काफी ऊचे भी होते है इसलिए ये जानना काफी आसान है कि इन दोनों में से सबसे ताकत और और शक्ति शानी जानवर आखिर कौन है और अब तक आपको तो पता चली गया होगा कि इस लड़ाई में लाइगर ही जीतेगा तो आज किस वीडियो में हमने आपको टाइगान और लाइगर से जुड़ी कुछ जानकारियों के बारे में बताया है अगर आप कोई जानकारी पसना थे तब आपी चैनल को सब्सक्राइब करके वो बेल नोटिफिकेशन भी ज़ोर दबात दे ताक या मैंसे इंफर्मेटी वीडियो और डाल सके